और ये हंड्रेड मार्क का पेपर है। टोटल इसमें हंड्रेड मार्क होंगे। ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। टोटल इसमें हंड्रेड मार्क होंगे, जिसमें एमसीक्यूज बेस्ड हैं फिल इन the blanks हैं और ट्रू फॉल्स हैं। और आपको ये भी घबराने की ज़रूरत नहीं है कि आप लोगों को एमसीक्यूज आएँगे कैसे ट्रू फॉल्स कैसे आएँगे और वो क्या कहते हैं उसको फिल इन the blanks कैसे आएँगे। वो आप लोगों को जैसे भी आने हैं, उसके लिए मैंने हर चैप्टर की एक्सटेंसिव प्रिपेयर कर ली है, ऐसे ही आपको मिलेगी, ठीक है? और ऐसे ही आपने करना होगा। ये मैंने क्रैश बैच वालों के लिए बना के रखी हुई है, जैसे 26 नंबर क्वेश्चन है, ये जो बोल्ड नज़र आ रहा है एरिया, ये इसका आंसर है, लेकिन जो मैं आपको प्रैक्टिस के लिए दूँगा उसमें आंसर्स गिवन नहीं होंगे, तो हम लोग मैं आपको प्रैक्टिस के लिए दूँगा। ये 15 डेज वालों के लिए मैंने बनाई थी, जो इससे पहले हमारा क्रैश बैच बना था एग्जाम फोल्डर 15 डेज वाला, उसके लिए ये मैंने बनाई थी। तो आप लोग चूंकि हमारे पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम है तो हम लोग इसको एक्स्ट्रा थोड़ी सी एक्सटेंसिव लेके चलेंगे। हर चैप्टर के लगभग आपको 100 के करीब क्वेश्चन करवाऊंगा, किसी के 100 हैं, किसी के 125 हैं, ऐसे सो फोर्थ। और उसके बाद हमारे तकरीबन 10 टेस्ट होंगे, एक मॉक होगा। हो सकता है मैं 10 की बजाय 15 टेस्ट ले लूं, it depends, ठीक है। हर हफ्ते में आपका एक दो एक दो टेस्ट मैं जरूर लेता रहूंगा। क्लियर हुई बात? और आज हम स्टार्ट करेंगे, कोई बातचीत नहीं है, बस ठीक है। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, 100 नंबर का पेपर हमने भाई जून में क्रैक करना है इंशाल्लाह, और हो जाएगा, उम्मीद रखिएगा। चैप्टर नंबर वन स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर वन का नाम क्या है? नेचर ऑफ बिजनेस। तो सबसे पहले मैं जैसी चीजों को करवाना शुरू करूं, अभी मैं बुक से नहीं करवा रहा, थोड़ा सा अपने पास से करवाऊंगा, उसके बाद मैं यहां पे जंप मारूंगा। नेचर ऑफ बिजनेस टॉपिक है, मैं जितनी बातें उर्दू में बताऊं उसको दिमाग में याद रखनी है, याद रहेंगी? नेचर ऑफ बिजनेस। सबसे पहले बिजनेस किसे कहते हैं और एंटरप्रेन्योर? हाँ भाई, सबसे पहले तो बिजनेस की बात करते हैं। बिजनेस का मतलब क्या होता है? प्रॉफिट अर्निंग ऑर्गेनाइजेशन गलत है मेरे भाई, जो जहां से भी पढ़ के आए हो मैं उसकी डिस्कस नहीं करता कि तुम लोगों ने कहां से पढ़ा हुआ है। बिजनेस के लिए इतनी सी बात याद रखो, सिंपल एक बात याद रखो। आप सुबह उठे, आपको ख्वाब आया कि ca करो, अगर ca कर लोगे तो 10 करोड़ रुपया सैलरी लग जाएगी। ऐसा ख्वाब में फरिश्ता कह के गया आपको, या कोई भी कह गया हो एक्स वाई जी बंदा, आपको बड़ा अच्छा महसूस हुआ। अब आपकी जरूरत है ca पास करना, ऐसा है? अब आप लोग घर से निकले, आपका घर पाकिस्तान से दस हजार किलोमीटर दूर है, आपने एक चप्पल पकड़ी, अपना सामान पकड़ा, थैले में डाला और सफर करना शुरू कर दिया। सफर करते करते रात में रास्ते में आपको एक सहरा पड़ा, ठीक है, वहां से आपको एक वो जा रहा था मशकीज़े में पानी भर के नहीं लेके जाते, आपने उससे पानी मांगा, तो पूछा यार तू क्या करता है? तो उसने बताया यार मैं यहाँ पे पानी बेचता हूँ।
तो आपने कहा यार तुझे पता है ca कहाँ से होता है? आपने कहा हाँ वो Crescent College है वहाँ से होता है। तो फिर आप सफ़र तय करके Crescent College पहुँच गए। Crescent College क्या कर रहा है? बिजनेस कर रहा है। हाँ बिजनेस कर रहा है, इसमें ऐसा घबराने की क्या बात है। लेकिन किस किस्म का बिजनेस भाई? आप लोगों को एक जरूरत है, वो जरूरत क्या है? ca करना। आपकी जरूरत है आई कैप का पेपर पास करना। गौर से समझो ना, यहाँ पे ca कर रहे हो, आई कैप के पेपर पास कर रहे हो। आई कैप के paper step by step pass करोगे तो ca कहलाओगे ना यार, ऐसा ही है। इसका मतलब फिलहाल आपकी जरूरत है, क्या है भाई? फिलहाल आपकी एक नीड है। वो नीड क्या है? वो नीड है पेपर पास करना। तो क्रीसेंट ने देखा यार चार पांच दस बंदे हैं हम लोग, हम लोग शायद कोशिश करके बच्चों का आई कैप का पेपर पास करवा सकते हैं। इसका मतलब आपकी जरूरत को कौन पूरा कर सकता है? और चलो क्रीसेंट का नाम मैंने वैसे ले लिया, कोई भी टीचर, कोई भी कॉलेज, पैक ले लो, स्कैन्स ले लो, राइज ले लो, सी एफ ई ले लो, इसमें ऐसी क्या बात है यार, ठीक है। तो इन लोगों ने कॉलेज बनाए और स्टूडेंट्स आना शुरू हुए। वो स्टूडेंट जो आई कैप का पेपर पास करना चाहते हैं, एफएससी वाला आ सकता है यहाँ पे?
यस एफएससी पास करके।
नहीं। एफएससी पास करके तेनू मैंने बायो पढ़ा देना वा, मैथ्स पढ़ाना तेनू मैंने, ठीक है। एफएससी होती है यहाँ पे, बीकॉम होता है, एमबीए। इसका मतलब जिसको एमबीए बीकॉम की जरूरत है वो यहाँ पे नहीं आएगा, वो किसी और जगह पे जाएगा। लेकिन जिसको ca पास करने की जरूरत है, फरमान मेरी तरफ देखना है, वो दरवाजे से ज्यादा प्यारा हूं मैं, ठीक है, सही है ना। दरवाजे को देख के क्या कर रहे हैं? तो दोबारा समझो, अगर तो तुम लोगों की जरूरत पूरी हो जाए तो जो लोग हैं वो क्या करते हैं, पहले आइडेंटिफाई करते हैं तुम्हारी नीड क्या है। क्या करते हैं भाई? आइडेंटिफाई करते हैं किसको? आइडेंटिफाई तुम्हारी नीड क्या है। जब उस नीड की आइडेंटिफिकेशन हो जाती है फिर वो क्या करते हैं, सेकंड स्टेप क्या होता है, how to, how to fulfil such need. जब उनको पता चल गया कि तुम लोगों को एसी वाले क्लासरूम में बिठा के, ऐसी कुशन सीट्स के ऊपर बिठा के, प्रोजेक्टर लगा के चिल मॉल में पढ़ाना है, ठीक है, तो तुम लोगों की नीड पूरी होगी, होगी ना, ठीक है।
यस सर। यस सर।
अभी क्रैश बैच में हुई भी है तेरी नीड पूरी, पास हो गया ना, तुझे कह रहा हूं।
मेरी बेटी को रेगुलर बैच में पास।
तो रेगुलर में क्रैश में किस किस की हुई है?
मुझे पता नहीं पड़ा था।
हाँ ठीक है, इसका मतलब इनकी नीड पास हो गई, जरूरत पूरी हो गई, ऐसे ही माहौल में पढ़ के हुई। अब तुम लोगों ने पैसे दिए कि नहीं? चलो सपोज करो दिए होते, <laughs> सपोज करो, और हाँ एक लड़का था तो पैसे वापस भी ले गया था, याद है? और खड़ा हो गया था सर मेरे पैसे दे वापस। <laughs> पास हो गया माशाल्लाह, हो गया, पास कर गया वो, पास हो गई।
ठीक है? अच्छा ऐसा नहीं था कि उसको मुझ पर गुस्सा था। मैंने अभी क्लास में खड़े होकर कहा, आपको लगे ना कि आपके पैसे ज़ाया हो गए हैं मज़र की वजह से तो वापस ले लेना। वो शुगल में कहता है, मेरे पैसे दे सर। सीरियस हो गए तो ले दिए थे उसको पैसे मिल गए थे उसको। वापस आते हैं जी। उस नीड को फुलफिल किया, नीड को फुलफिल करने के बाद आपसे कुछ मनी चार्ज कर लिया, कुछ सर्विस चार्ज कर लिया। जब सर्विस चार्ज किया तो आपकी जेब से पैसे निकल के मेरी जेब में आ गए। इस सारी एक्टिविटी को बिज़नेस कहते हैं। इस सारी एक्टिविटी को क्या कहते हैं? बिज़नेस। दुनिया में जितने भी कारोबार हो रहे हैं, वो लोगों की ज़रूरतों को देखते हैं, उनको आइडेंटिफाई करते हैं, उनको पूरा करने के लिए सिस्टम बनाते हैं और सिस्टम बनाने के बाद उनको पूरा करते हैं और फिर पैसे कमाते हैं। इसको क्या कहते हैं? बिज़नेस। दुनिया में कोई एक कारोबार ऐसा बताओ जो मेरी इस डेफिनेशन पे पूरा ना उतरता हो। कोई एक कारोबार ढूंढ के सोच के बताओ। ये बुक में डेफिनेशन नहीं लिखी, लेकिन ये डेफिनेशन बड़े काम आनी है आगे। थोड़ी देर के बाद ये डेफिनेशन बड़े काम आनी है आपके, जब हम मिशन और विजन स्टेटमेंट करेंगे। दोबारा सुन लो, लोगों को ज़रूरत होती है, उनकी ज़रूरत को देखो, उसको पूरा करने के लिए चीज़ों को इकट्ठा करो। वो चीज़ें क्या कहलाएँगी? फोर फैक्टर ऑफ़ प्रोडक्शन सबने पढ़े हुए हैं ना फोर फैक्टर ऑफ़ प्रोडक्शन लोगों की चीज़ों को पूरा करने के लिए क्या बनाया जाता है? फोर फैक्टर ऑफ़ प्रोडक्शन और वो क्या बनाते हैं? Goods and services goods and services आपकी नीड्स को पूरा करती हैं। ऐसा ही है? और उनके बदले में आप क्या पे करते हो भाई? चार्जेस पैसे पे करते हो। और वो सारा प्रोसेस क्या कहलाता है? बिज़नेस कहलाता है। बिज़नेस किस गर्ज से किया जाता है? मेकिंग प्रॉफिट मेकिंग प्रॉफिट यार कोई बच्चा बाहर पूछ रहा है, उसको अंदर ले उसको हाँ सर मदर की क्लास है। आगे चलो। उस बिज़नेस किस गर्ज से किया जाता है? मेकिंग प्रॉफिट यार अभी मुझे फ़ोन कर रहा है। कौन है? एक मिनट। अस्सलाम वालेकुम। कैमरा तो लगा रहने देते यार, क्या फ़र्क पड़ता है? चलें जी, इसका मतलब हमने लोगों की ज़रूरतों को महसूस करना है, उनको पूरा करने के लिए प्रोसेस करना है, प्रोसेस करने के बाद उनसे पैसे चार्ज करने हैं। यार आपको बड़ी सख्त गर्मी लग रही होती है, आपका दिल करता है गोला खाएँ। ठीक है, मैं गोले की रेडी लगा लेता हूँ। ये कॉलेज के बिल्कुल बाहर, जूस की रेडी लगा लेता हूँ, बीस रुपए का संदल का जूस। ठा ठा करके बर्फ़ तोड़ रहा होता हूँ आपके सामने, जैसे ही आप दो बजे क्लास लेके निकलते हो ऐसे बर्फ़ तोड़ रहा हूँ। दिल में लालच आएगा ना? आएगा कि नहीं आएगा? इसका मतलब मुझे पहले ही पता चल गया गर्मी है। सर्दियों में ऐसा करूँ, ठा ठा बर्फ़ तोड़ूं, वो पा पागल है तेरे हाथ नहीं ठहरदे पे।
सर्दियों में अंडे
सर्दियों में अंडे। तू कहना मुफ्ती दे दे मैनू। तेरा पता है क्या? कोई पता नहीं मुझसे बास्केट ही छीन के भाग जाए। वो बास्केट ही होती है ना, वो उन्होंने क्या रखा होता है? कूलर कूलर में उन्होंने अंडे डाले होते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। चलें।
तो इसके लिए इसके लिए फिर गार्ड रखना पड़ेगा।
क्या? गार्ड रखना पड़ेगा कूलर, तू आ जाए फिर कूलर को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो इसका मतलब क्या हुआ? पूरी दुनिया में फेसबुक क्या करता है? आपकी सोशल एक्टिविटी की नीड को पूरा करता है। आप अपने दोस्तों को फ़ोटो टैग कर सकते हो, उनके साथ कनेक्शन बना सकते हो, ऐसा ही है। और वो आपसे क्या चार्ज करते हैं? कुछ चार्ज करते हैं आपसे? नहीं, कुछ भी चार्ज नहीं करते। क्या चार्ज करता है फेसबुक?
टाइम
टाइम चार्ज करता है। आपके टाइम की क्या वैल्यू है?
टाइम की वैल्यू मतलब कि
नहीं, आपके टाइम की मैं कहता हूँ यार मुझे दस मिनट दें ज़रा, अपनी ज़िंदगी में से रोज़ में दस मिनट दें, क्या चार्ज करेंगे?
टाइम हम इतना टाइम उस पर लगा देते हैं फजूल का तो वो टाइम
वो मैं समझ गया हूँ, मैं कह रहा हूँ आपके टाइम की कुछ वैल्यू है, कोई पैसे हैं। मुझे कहो ना सर एक घंटा दें तो मैं कहूँगा भाई इतने घंटे में इतने पैसे, अभी तो नहीं है तो कुछ भी नहीं है ना फिर तो।
अभी तो नहीं है
जब टाइम की वैल्यू होगी तब होगी। अभी मैं एक जगह में जाऊँगा, फ़ौरन यहाँ से मैंने भागना है, ढाई बजे मेरी क्लास है वहाँ पे, एक इंस्टीट्यूट है कैंट में, ठीक है, वो मुझे पे करते हैं आर्ली, एक घंटे पढ़ाऊंगा, उनसे पैसे लूँगा, घर आ जाऊँगा, फिर दूसरी जगह चला जाऊँगा। तो इसका मतलब मेरे टाइम की कुछ वैल्यू हुई, ठीक है ना। लेकिन आपके टाइम की क्या वैल्यू हुई?
यूट्यूब पे करते हैं अगर मैं वीडियो बनाती हूँ तो।
हाँ, वो आपको पे करेंगे। बात ज़रा गौर से समझो, अभी आप कुछ भी पे नहीं कर रहे हो, गूगल को कुछ पे कर रहे हो, कुछ भी पे नहीं कर रहे ना, ऐसा ही है। फिर वो बिजनेस कैसे कर रहे हैं, ये भी आगे चल के समझाऊंगा, अभी नहीं, आगे चल के थोड़ा सा। तो अभी बिजनेस की डेफिनेशन क्या सबको समझ आई? किसी को एतराज इस पे? एंटरप्रेन्योर क्या बंदा होता है? नहीं, बड़ी सिंपल सी बात है, बड़ी सिंपल सी बात है। देखो जरा, ये तो किताबी बातें हैं, रियल में समझो। देखो यार, ये बिजनेस पढ़ाते पढ़ाते ना आधा बिजनेसमैन मैं बना दूंगा आप लोगों को। रियल में क्या होता है, आप सपोज करते हैं आप एक रेस्टोरेंट में हैं, एक होटल करते हैं, आप एक होटल में हैं, वो होटल एक पहाड़ के ऊपर है, ये पहाड़ है, ठीक है। आप सुबह उठे, आपको गर्मी लग रही है, आपने ठंडा पानी पीना है, आपने जग में से पानी डाला तो वो गर्म था, अब आपको तो बर्फ चाहिए। अब ये वाला सारा जो रास्ता है ना, ये पानी है, ये वाला सारा रास्ता क्या है? पानी। आप यहां पे बैठे हुए हो, आप एक दिन कश्ती लेके ना यहाँ पे ऐसे ऐसे फिरने गए, सैर करने, आप होटल पहुंचे, आपने होटल जाके देखा यार यहाँ पे तो लोगों को बड़ी ज्यादा बर्फ की प्रॉब्लम है, यहाँ पे खाने पीने की चीजों की अक्सर किल्लत हुई रहती है, क्योंकि होटल वालों ने ना कभी बैक साइड पे देखा नहीं था कि यहाँ पे भी आबादी है, देखा भी हो लेकिन आप उनको उन्होंने कभी कांटेक्ट नहीं किया, वो हमेशा फ्रंट एंड वालों से कांटेक्ट करते थे, बाजार वालों से। अब आपने देखा, आपने कहा यार अगर मैं दरमियान में एक सर्विस प्रोवाइड करना शुरू कर दूं, शिप की, कश्ती की, किसी भी चीज की, ब्रिज बना दूं, कुछ भी, मैंने क्या करना है, ये बाजार है मेरे पास, ये मेरा घर है, ये उसके पीछे सारा बाजार है, अक्सर यहाँ पे बर्फ की दूसरी चीजों की किल्लत होती है, मैं उसको बाजार से खरीदूंगा, उसको रैप करूंगा किसी भी चीज में जिसमें वो मेल्ट ना हो, कश्ती में बैठूंगा और होटल पहुंच जाऊंगा और इनको जाके बर्फ दूंगा और इनसे पैसे कमाऊंगा।
जिस बंदे ने सोचा इस फासले को कवर करना, जिस बंदे ने सोचा इनको ज़रूरत है, जिस बंदे ने सोचा कि मैं कश्ती लेके आऊँगा, जिस बंदे ने सोचा मैं और खाने पीने वाली चीज़ें लेके आऊँगा, जिस बंदे ने ये सोचा कि मैं उसको प्रोटेक्ट कैसे करूँगा ताकि वो बेल्ट ना हो जाए अपनी डेस्टिनेशन तक पहुँचने को, जिस बंदे ने ये रिस्क लिया कि मैं कारोबार करूँगा, उसको हम क्या कहेंगे? ऑन्टरप्रन्योर। कहानी याद रहेगी?
Yes sir.
बस बुक में नहीं लिखी हुई है ये। अब हम बुक से पढ़ेंगे। अब देखना चीजें कितनी आसान होती तुम लोगों के लिए। अगर मैं डायरेक्ट बुक पे ले जाता था तो तुम लोग फंस जाते। किसी को यहां तक कोई क्वेश्चन? आपके मोहल्ले में किराना स्टोर है? क्यों है? सपोज करो आपके मोहल्ले में किराना स्टोर ना होता तो फिर क्या करते?
सामान बाहर यस।
दूर जाना पड़ता। तो किसी बंदे ने किसी दिन उठ के फैसला किया होगा कि यहाँ पे मैं दुकान खोलूंगा, बाजार से जाके मैं सामान खरीद के लेके आऊंगा। किसी ने किया होगा ना फैसला, सामान खरीद के लाके क्या करूंगा, यहाँ पे रखूंगा, थोड़ा सा मार्जिन ऐड करूंगा ताकि ये भाई बच्चे यहाँ पे आके शॉपिंग कर सकें और घर की ज़रूरियात को पूरा कर सकें। ऐसा है कि नहीं है? क्या वो एंटरप्रेन्योर हुआ या ना हुआ? इसी तरह बाहर सपोज करते हैं अभी मैं बाहर जूस और दही भल्लों का मिक्स एक बना के केबल लगा लेता हूँ। चिंची रिक्शा होता है ना बड़े वाला, उसके ऊपर पीछे लोडर के ऊपर बड़ा खूबसूरत बना के वाइट कलर का उसका पेंट शेंट करके उसका एक्सटीरियर बड़ा अच्छा बना लेता हूँ। ऊपर मैं उसकी शक्लें भी स्टूडेंट की लगा देता हूँ और नीचे लिख देता हूँ सी ए, सी ए दही भल्ले गोले वाला, जान के आप लोगों को ट्रैक करने के लिए। अब मैं क्लास की टाइमिंग नोट करता हूँ। ये क्या है? क्रीसेंट है। क्रीसेंट के आगे स्कैन्स आएगा, उसके आगे पैक आएगा, उसके आगे कैप्स आएगा, उसके आगे राइज आएगा, उसके आगे सी एफ ई आएगा। तो भाई साहब मैं जो मेजर टाइमिंग है ना बच्चों की जिस पे ज़्यादा क्लास होती है, मैं वो टाइमिंग नोट कर लेता हूँ, पूछ लेता हूँ, हिसाब भी आएगा, ठीक है।
हिसाब भी है।
वो हिसाब और राइज साथ साथ है ना, तो जो एक ही जगह खड़े होना है मैंने। अब देखो जब बच्चे ज़्यादा फ्लो में बाहर निकलते हैं तब मैं बाहर खड़ा होता हूँ, ठीक है, और सामने लिखा होता है ca गोलगप्पे वाला, या ca वाला ना, ना भी लिखूं क्योंकि आप लोग हर्ट हो सकते हो ना यार, ca करके गोलगप्पे लाने थे, ऐसा ना भी लिखूं, आई कैप्स गोलगप्पे, ये सही रहेगा ना, आई कैप सॉफ्ट ड्रिंक्स, ऐसा कर सकता हूं। आप लोग जानबूझ के अट्रैक्ट हो गए, जान नहीं दी दिल कर रहा ना, जान के उसको देख रहे हो। साथ मैंने फ्राइज भी लगा लिए, अब ये मैंने कैबिन बना के पूरा वहां पे रखा हुआ है। अब आप में से अगर हजार बच्चा भी बाहर निकल रहा है ना, तो सपोज कर लो सौ बच्चा मुझसे सिर्फ खरीद रहा है और हर बकेट पे मुझे दस रुपये प्रॉफिट हो रहा है, तो सौ इंटू टेन, हजार रुपया मेरा एक कॉलेज से बनना शुरू हो गया। हजार रुपया मेरा एक कॉलेज से बनना शुरू हो गया। बस हिम्मत की ज़रूरत है, जिस दिन मुझ में हिम्मत आ गई उस दिन कर लूँगा, टीचिंग छोड़ देंगे, सही है। हजार रुपया कॉलेज से बनना शुरू हो गया। तो ब-, बताने की बात क्या है, मैंने आपकी ज़रूरत को महसूस किया कि यार आपका दिल करता है कभी दही भल्ले खाने को, कभी जूस पीने को, कभी फ्राइज़ खाने को। अक्सर लड़कियां आते आते घर से नाश्ता नहीं करके आती, हॉस्टल में रहती हैं, उनके लिए मैं कोई पैकेज बना के रख लूँ कि बाजी मैं आपको दही भल्ले दे दिया करूँगा ऊपर फ्राइज़ डाल के बीस रुपये में, तीस रुपये में, पचास रुपये में।
सही है? गंदा मंदा दही डाल दिया, गले हुए अंदर भल्ले डाल दिए। खराब ही करने हैं ना पेट लोगों के। हाँ? खा जाएँगी, बाद में बेचारी डायरिया हो जाएगा उनको। लड़कों को नहीं होता, लड़कों को खैर है, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਲੱਕੜਾਂ ਵੀ ਖਵਾ ਦਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ठीक है ना? ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਟਾਂ ਘੋੜ ਕੇ ਖਵਾ ਦਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ नहीं होना। तो the thing is, बताने की बात क्या है कि अगर आप किसी की नीड को आइडेंटिफाई कर लो, ठीक नीड को, कौन सी नीड को? ठीक, तो फिर आपका बिजनेस साल हा साल चलता रहेगा। अगर आपने गलत नीड को आइडेंटिफाई किया तो वो फॉर द टाइम बीइंग होती है, थोड़े अरसे के लिए होती है, उसके बाद बिजनेस बंद हो जाना होता है। तो दुनिया में जितने भी कारोबार चल रहे हैं आपके पैदाइश से पहले के, और आपके अब्बा बूढ़े हो गए तब भी चल रहे हैं, तो इसका मतलब उन्होंने ठीक नीड को आइडेंटिफाई किया और चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। क्लियर हुई मेरी बात? अब आते हैं नेचर ऑफ बिजनेस के ऊपर। हर नेचर ऑफ बिजनेस, हर बिजनेस की जो नेचर है ना, वो नीड बेस होती है। हर बिजनेस की जो नेचर क्या होती है? नीड बेस होती है। इसे कहते हैं, इसे कहते हैं, लिखो सारे अपनी किताब पे, यहां से रजिस्टर पे, प्रॉब्लम, बुक में नहीं लिखा हुआ वैसे ही लिख लो, प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रेपोजिशन। एक तो प्रेपोजिशन आप पढ़ते हो ना, बल्कि इसको प्रोपोजिशन कहते हैं, P R O, proposition, P R O P U S I T I O N, problem solving proposition. आप लोग इसको नोट कर लो। हर कारोबार जो लोगों की नीड को पूरा करने में काम आए उसे हम क्या कहेंगे? प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोपोजिशन। जो लोगों की नीड को पूरा करने के लिए बनाया गया हो, that would be known as problem solving proposition business. हर उस बिजनेस की जो प्रोपोजिशन होगी वो प्रॉब्लम सॉल्विंग होगी। नाई क्या करता है? कोई प्रॉब्लम को सॉल्व करता है? बाल काटते हैं ना, प्रॉब्लम होती है, खुद बाल काट सकते हो। दर्जी क्या करता है? कपड़े सीता है। हॉस्टल का मालिक क्या करता है? आपके लिए एक अरेंज करके रखता है जिसमें आप रह सकते हो, ऐसे ही करता है। हम लोग क्या कर रहे हैं? आपकी प्रॉब्लम है भाई ca का पेपर पास करना, तो ca में ढूंढ ढूंढ के चीजों को आसान कर करके बयान करने की कोशिश कर रहे हैं। रट्टे नहीं लगवा रहा मैं आपको। ये जो बुक है ना, इसको रट्टा नहीं लगाना। रट्टा लगाने का मतलब है कुफर करना। समझ आई बात की? किससे कुफर करना? इस्लाम से नहीं, अपने ca से। रट्टा आपको डल बनाएगा। कॉन्सेप्ट्स और एप्लीकेशन ऑफ कॉन्सेप्ट्स आपको वाइजर पर्सन बनाते हैं। Concepts and application of concepts. तो सबसे पहले नेचर ऑफ बिजनेस क्या हुआ भाई? बिजनेस एक ऐसी चीज है जो लोगों की जरूरत को पूरा करता है और क्या बनाता है? प्रॉफिट। क्या बनाता है? प्रॉफिट बनाएगा। समझ आई बात की? बस इतना याद रखना मुश्किल है।
बस इतना ही याद रखना, इसको रट्टा नहीं लगाना। तो भाई कारोबार कितनी किस्म के हो गए हैं? आप लोगों ने देखा होगा हाउस होल्ड इसेंशियल भी बिजनेस है, और घर की चीज़ें वगैरह, फर्नीचर बेचने वाले लोग, झाड़ू बेचने वाले लोग, साबुन शैम्पू बेचने वाले लोग, पत्ती दालें बेचने वाले लोग, कपड़े बेचने वाले लोग, मेडिकल केयर दवाइयाँ बेचने वाले लोग, हॉस्पिटल्स, ट्रांसपोर्टेशन। आप दूसरे शहरों से आते हो, पैदल आते हो, सहरा में चलते चलते कोई गाड़ी ले आती है ना आपको, ठीक है ना। फिर banking business, communication, countless other goods and services, lawyer की सर्विसेज, डॉक्टर की सर्विसेज, टीचर की सर्विसेज। क्या ये सब आपकी ज़रूरतों को पूरा कर रहे हैं? क्या आप कभी किसी लॉयर के पास गए हो? ज़रूरत ही नहीं पड़ी है। क्या कभी किसी डॉक्टर के पास गए हो? ज़रूरत पड़ती है भाई, हर साल दो तीन दफ़ा बंदा बीमार हो जाता है, ज़ुकाम लग जाता है, ऐसा है ना। तो इसका मतलब जब हमें ज़रूरत होगी तब हम अपने उसके बंदे को अप्रोच करेंगे, और जब हमें ज़रूरत नहीं होगी तब हम बंदे को अप्रोच नहीं करेंगे। कोई एतराज़ यहाँ तक? बस इतना ही याद रखना है, और इसको कोई रट्टा शट्टा नहीं लगाना। कारोबार कितनी किस्म का हो सकता है, कितनी चीज़ों का हो सकता है? कारोबार सिर्फ दो चीज़ों का होता है, सर्विसेज एंड गुड्स का, और तीसरी चीज़ कोई नहीं है। कारोबार में और तीसरी चीज़ कोई नहीं है। यहाँ गुड्स हैं, यहाँ सर्विसेज हैं। आगे जी, हम लोगों को कारोबार की बेसिक टर्म्स आती हैं। रेवेन्यू किसे कहते हैं? टोटल सेल। एक कारोबार ने एक साल के, एक महीना के, एक हफ्ता के, छह महीने के अंदर कितनी सेल की, सेल करके कितने पैसे कमाए। प्रॉफिट की बात नहीं कर रहा हूं, कितनी सेल की और कितने पैसे कमाए, उसको क्या कहेंगे? रेवेन्यू। पैसे कमाने का मतलब प्रॉफिट मेकिंग नहीं होता। पैसे कमाने का मतलब है ये मार्कर सौ रुपए का है, दस मार्कर बेचे तो कितने पैसे कमाए? हजार। फरमानुल्लाह कितने पैसे कमाए? सौ रुपए का मार्कर है, दस बेचे, हजार रुपया कमाया। इसका मतलब क्या हुआ? सेल रेवेन्यू कितना हुआ? हजार। कहानी खत्म। मुश्किल है? अब हमारे सामने सिंपल सी बात है, हम लोगों ने अकाउंटिंग पढ़ी हुई है बचपन में ही, हम लोगों को पता होता है इनकम स्टेटमेंट में जब हम लोग sales revenue, sales revenue calculate करते हैं तो क्या फॉर्मूला होता है सेल्स रेवेन्यू का? Quantity sold into price per unit. यही होता है ना यार, इंट्रो में जो सेल रेवेन्यू नहीं आता तुम लोगों का, वो यही तो होता है। दस लाख रुपया। सर ये दस लाख कैसे आ गया? भाई सौ रुपए की प्राइस थी, कितने यूनिट बेचे? दस हजार यूनिट बेचे, तो दस लाख रुपया बन गया। ऐसा ही है सर, प्राइस सौ रुपए थी, हमें प्रॉफिट कितना हुआ? यार ये चीज पता है कितने में बनी थी? कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, यार कितने में चीज बनी थी?
पाँच रुपये।
तू पठान है क्या? पाँच रुपए की शय बेचना अपने सौ रुपए चाइना चाइना करता होगा ऐसे। सर अस्सी रुपए में बनी थी, अस्सी रुपए पर यूनिट थी। तो इसका मतलब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना हुआ? टेन थाउजेंड इंटू एटी, आठ लाख। तो भाई प्रॉफिट कितना हुआ? टू लाख। आप लोग वो अनसोल्ड इन्वेंट्री भी करते हो, वो मैंने डायरेक्ट ही कर दिया। अनसोल्ड स्टॉक होता है ना, ये हमारा नेट प्रॉफिट आ गया। बल्कि ये ग्रॉस प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट नहीं आया, ये ग्रॉस प्रॉफिट है, ठीक है। इसमें से भी मार्केटिंग एडमिन एक्सपेंसेस निकालेंगे, फाइनेंशियल एक्सपेंसेस निकालेंगे। यार अदर एक्सपेंसेस का नाम नहीं लेना, हमने अदर एक्सपेंसेस का पूरे बिजनेस में नाम नहीं लेना। ये आप इंट्रो में पढ़ते हो, इंट्रो की हद तक रखो। हम लोग इसको तीन एक्सपेंसेस में कन्वर्ट करेंगे। कौन कौन सा? Number one less admin expenses, number two marketing expenses, marketing and sales कर लो, और नंबर थ्री फाइनेंशियल एक्सपेंसेस। मुझे पता है कई लोग अदर एक्सपेंसेस में डाल देते हैं ये सब कुछ, लेकिन हम बाइफरकेट करेंगे। फिर इसके बाद जो आएगा, इनको लेस करके, लेस करने के बाद ग्रॉस प्रॉफिट में से वो क्या आएगा? नेट प्रॉफिट। आपने इसको फॉलो करना है। अगर तो ये कैमरे में ठीक आ रहा तो चलते रहने दें, बंद ना करें, ठीक है। कोई एतराज यहां तक?
सर सर रेवेन्यू बेसिकली होता क्या है?
जी बेटा। रेवेन्यू जितने पैसे आपने सेल करके बनाए, आपकी मोबाइल शॉप है, ये मोबाइल दस हज़ार रुपये का है, आपने एक दिन में तीन मोबाइल बेचे, तो मैं आपसे रात को पूछूंगा, मैं आपका अब्बा होता हूँ, मैं पुत्र कितने पैसे कमाए, तो कितने कहेंगे? तीस हज़ार। ये रेवेन्यू है आपका, ठीक है।
और प्रॉफिट होता है जो एक्स्ट्रा है।
नहीं बेटा, रेवेन्यू में से जब हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन माइनस कर देते हैं, बड़ी सिंपल सी कहानी है, आप ये बेंच का कारोबार करते हैं, आपने मुझे बेंच बेचा सौ रुपए का, लेकिन बेंच आपने जब बनाया, इस पे लकड़ी लगाई, लेबर लगी, फोम लगा, कपड़ा लगा, आपको अस्सी रुपए का पड़ा, तो बेचा कितने का?
सो
सौ का। आपको कितने की कॉस्ट आई?
कॉस्ट
तो कितने पैसे आपने प्रॉफिट बनाया?
ट्वेंटी।
समझ आ गई? रेवेन्यू सौ रुपया, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अस्सी रुपए और ट्वेंटी रुपीज क्या हुए? प्रॉफिट। तो बेटा ये देखो, ये रेवेन्यू, ये आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन और ये आपका प्रॉफिट, ठीक है। मैं दोबारा लिख देता हूं छोटा छोटा करके। रेवेन्यू, ये आपकी cost of production, cost of production को हम ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है, सीओपी लिखा करेंगे आइंदा के बाद, और ये हमारा क्या है? प्रॉफिट। क्या ये बातें याद रहेंगी?
यस।
घर जाके बेटा इंग्लिश में इसको पढ़ना भी ना, सही है? चांद का तो ये पास हो गया ना, शाबाश।
अब आता है जी नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। पहले इसको नोट कर लो, मैंने मिटाना है, इसको ज्यादा डिटेल में करवाना है। फीमेल में साइड पे ना कर लें। हाँ पिक ले लो यार। आज मैं स्लो पढ़ाऊंगा सिर्फ, सिर्फ आज के दिन के लिए, कल से उम्मीद मत रखिएगा स्लो की, वो मैंने दिए हुए हैं वैसे। ये देखो ना, जो आप एमसीक्यूज की बात कर रहे हो वो आपको यहाँ पे सब मिल जाएंगे, बल्कि ज़्यादा डिटेल में मैंने बनाए हुए हैं, ये तो कुछ भी नहीं है। सही है? पहले एमसीक्यू पढ़ें ज़रा, पहले एमसीक्यू पढ़ते हैं। Which of the following is not an objective of the business? इनमें से कौन सा ऑब्जेक्टिव नहीं है? क्या कारोबार में इनोवेशन, जिद्दत लेके आना उसका ऑब्जेक्टिव नहीं हो सकता? होता है ना। प्रॉफिट मेकिंग करना होता है कि नहीं? क्रिएशन ऑफ कस्टमर, ज्यादा से ज्यादा कस्टमर को बेचना माल, होता है कि नहीं? इन्वेस्टमेंट, ये नहीं होता। देखो इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव नहीं है, इन्वेस्टमेंट इन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए एक प्राइम मोटिव है, एक मजबूरी है, एक फैक्टर है। एक क्या है? फैक्टर। क्लियर हुई मेरी बात? मैंने और बड़ा घुमा घुमा के पूछा हुआ। बस आज का दिन दो, कल ये खुद ब खुद आपको आना शुरू हो जाएंगे। आज का सिर्फ दिन मुझे दे दीजिए आपको पढ़ाने में, कल का, कल ये असाइनमेंट दूंगा मैं आपको, खुद ब खुद ये चीजें आना शुरू हो जाएंगी। मार्क my word, आपको ये मुश्किल नहीं लगेगा पढ़ते वक्त। कोई एतराज, कोई क्वेश्चन यहां तक, कोई क्वेश्चन बेटा समझ आ रही है आपको? पक्की बात है ना? यहां तक कोई क्वेश्चन बेटा आपको भी क्लियर है? सबको क्लियर है? चलें आगे। अब आ गया जी not for making organisation, not for profit organisation. यहां से सबको नजर आ जाएगा अगर मैं ये नाम मिटाऊं तो, या यहां से नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। चलो नॉट फॉर प्रॉफिट को बाद में देखते हैं, ये ऑर्गेनाइजेशन क्या चीज है।
Group of people.
ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या हुआ?
बहुत सारे बंदों का किसी एक एक प्रोजेक्ट को मुकम्मल करना।
चलो ये किताबी डेफिनेशन है, ऐसी ही रखते हैं इसको। काफी कुछ लोग, कुछ लोग मिलकर सेम काम को करने के लिए इकट्ठे हो जाएं और उस काम की तकमील के लिए तगोदो करते रहें, उसको क्या कहेंगे? ऑर्गेनाइजेशन। एडवांस बाद में करवाऊंगा। इतना याद हो गया? दोबारा सुनो। किसी एक काम को करने के लिए कुछ लोग मिल जाते हैं और वो इस काम को पूरा करने के लिए एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? ऑर्गेनाइजेशन। उसको क्या कहेंगे? ऑर्गेनाइजेशन। बात याद रहेगी? फिलहाल इतना याद रख लो, ठीक है। ये किताबी डेफिनेशन है, जो रियल में आप लोग इर्द गिर्द देखोगे वो थोड़ा सा एडवांस करवाऊंगा बाद में, अभी नहीं, बाद में चैप्टर टू में शुरू में करवाऊंगा। तो इसका मतलब ऐसी इदारा, ऐसा इदारा, ऐसी फर्म, ऐसी फैक्ट्री, ऐसी शॉप, ऐसा स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, ऐसा हॉस्पिटल जिसका मकसद प्रॉफिट कमाना ना हो, उसको हम क्या कहेंगे भाई साहब? Not for, not its aim to make profit, to make profit. लेकिन ये रेवेन्यू करता है, ये माल बेचता है, ये बात याद रखो, ये माल बेच रहा होता है, ये रेवेन्यू कमा रहा होता है, लेकिन प्रॉफिट नहीं कमा रहा होता। जैसा कि मिसाल देता हूं आपको, गवर्नमेंट के हॉस्पिटल, क्या वहां पे सारा फ्री इलाज है? पर्ची फीस नहीं होती? होती है पर्ची फीस, आप जाते हो पर्ची फीस लेते हैं। गवर्नमेंट स्कूल्स, क्या आप कोई फीस नहीं देते? आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़े हुए कई लोग, ठीक है, कितनी फीस होती है वहां पे?
Yes, sir.
फीस तो ले रहे हैं ना। मैं गवर्नमेंट कॉलेज पढ़ता था जब मैंने वहां से आईकॉम किया था, सत्रह सौ पहले साल की फीस थी, हजार रुपये दूसरे साल की फीस थी। रेवेन्यू उनका होता है, लेकिन क्या सत्रह सौ बारह खाता है पूरा साल पढ़ाने में? नहीं ना, प्रॉफिट नहीं होता उनको। इसमें कौन कौन से इदारे आ सकते हैं? इसमें आ सकते हैं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, इसमें गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स आ सकते हैं, जितने भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स हैं, और एनजीओज, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस, ठीक है। और क्या आ सकते हैं? कोऑपरेटिव्स, और कोई चीज जो आपने देखी हो, फी सबीलिल्लाह कोई चीज हो तो आ जाए अंदर। हाँ,
Water cooler बाहर लगते हैं रोड
कहां पे लगे हुए हैं?
Sir sir.
हाँ, वो फी सबीलिल्लाह है, वो कुछ भी आ जाए इसमें। फिर लोग, लोग, अ, कई रेस्टोरेंट्स हैं वो लोगों को फ्री में खाना खिला देते हैं, ठीक है ना, वो फी सबीलिल्लाह फिर कोई भी आ जाए। लेकिन वो जो मेन रेस्टोरेंट का बिजनेस होता है वो फ्री में खाना खिलाना नहीं होता, वो तो अपने कस्टमर्स को खाना खिला रहे होते हैं ना, क्लाइंट्स को, हाँ कुछ बच जाए तो वो खिला देते हैं शाम को। कई रेस्टोरेंट्स ऐसे करते हैं। क्लियर हुई मेरी बात? कोई एतराज, कोई क्वेश्चन यहां तक कोई क्वेश्चन? तो इसका मतलब आपने पहला पेज हमारा खत्म हुआ।
इसको सिर्फ एक दफा लाइन बाय लाइन पढ़ लेना घर जाके, रट्टा नहीं लगाना, पढ़ना जरूर है। ये बात याद रखिएगा, मैं असाइनमेंट्स भी दे रहा हूं, लेकिन आपकी तरफ से मुझे ये कमिटमेंट चाहिए कि ये लाइन बाय लाइन पढ़ के आना है आपने। जो चीज समझ नहीं आती वो मुझसे पूछनी है, लाइन बाय लाइन पढ़ना जरूर है इसको। चलें आगे।
सर ये लास्ट टाइम पे अंडर प्रिविलेज कम्युनिटी लिखा हुआ है।
अंडर प्रिविलेज का मतलब होता है ऐसे लोग जो बहुत बेचारे गरीब होते हैं, जैसे थर के लोग हैं, जैसे आप कराची उधर चले जाओ सिंध में, इंटीरियर सिंध, अंदरून लाहौर के लोग, अंदरून लाहौर कह रहा हूं, अंदरून सिंध के लोग, उनको पानी नहीं मिलता साफ, वो बेचारे गंदा पानी पीते हैं, टिड्डियां पका पका के खाते हैं, देखा हुआ है कभी? वो बहुत बुरे हालात हैं उनके, वो अंडर प्रिविलेज्ड है। अंडर प्रिविलेज लोग वो भी होते हैं जो गरीब होते हैं, उनके पक्के मकान नहीं होते, झुग्गियों में बेचारे रह रहे होते हैं। अच्छा, आप लोगों को लगता है गोरे हमें अंडर प्रिविलेज समझते हैं या नहीं? पाकिस्तानियों को समझते हैं, गोरे हमें अंडर प्रिविलेज समझते हैं। क्लियर हुई मेरी बात? अगर यही सेम जो आपको यहाँ पे फैसिलिटी मिल रही है, अगर आप अमेरिका में बैठे होते तो कितनी फीस होती? कम अज कम आपका बीस हजार डॉलर का ही होता पीआरसी, बीस हजार डॉलर का कम अज कम। मास्टर डिग्री आपको कॉस्ट करती है तकरीबन डेढ़ से दो लाख डॉलर की। वहां पे ca आपको कॉस्ट करता है सत्तर से अस्सी हजार डॉलर का। चलें आगे चलते हैं। आगे है जी पर्पस ऑफ बिजनेस। किस बंदे को पर्पस ऑफ बिजनेस नहीं आता? अब आप एक्सप्लेन करो क्या होता है पर्पस ऑफ बिजनेस। जी ऊंची आवाज में करना ताकि माइक में आए, ऑनलाइन वाले सुन पाए।
सर ये जब हम बिजनेस करते हैं तो इसका मकसद ये होता है कि प्रॉफिट
और
मेन पर्पस तो ये होता है।
और क्या होता है मेन पर्पस? बुक के अकॉर्डिंग मेन पर्पस आपका प्रॉफिट मेकिंग ही, लेकिन प्रॉफिट मेकिंग कैसे होगी जब तक आप नीड आइडेंटिफाई नहीं करोगे?
यस सर नहीं
कस्टमर आपके पास आएगा ही नहीं। मैं आप लोगों को कहूं यार एमबीबीएस कर लो मुझसे, बेहतरीन पढ़ाता हूं यार, ओए होए होए, एक साल में पांच साल के एमबीबीएस पढ़ोगे? आपकी जरूरत ही नहीं है। मैं आपको कहता हूं चलाओ यहाँ पे, मैं आपको स्टॉक मार्केट सिखाता हूं, सीखोगे?
यस सर
नहीं, आपको जरूरत, आपको ca पास करने की जरूरत है। फीस यहाँ पे ca पास करने की दी है या स्टॉक मार्केट को? मिस यहाँ पे अभी आए नीचे से मैनेजमेंट के बंदे आए, वो आके कहें भाई साहब आपकी सारी की सारी फीस स्टॉक मार्केट में कन्वर्ट कर दी गई है, अगर तो पीआरसी करना नई फीस पे करें तो क्या करोगे? वावेला आप कहोगे ना भाई नहीं हमने तो फीस दी नहीं थी ये वाली, आपने क्यों कन्वर्ट किया, हमसे पूछा था। इसका मतलब आपकी नीड डाइवर्ट की, आपको नीड ही नहीं थी। कस्टमर हमेशा पैसे उसी के लिए पे करता है जो उसकी ज़रूरत होती है। कस्टमर कभी भी अपनी ज़रूरत के अगेंस्ट पैसे पे नहीं करता। कभी ऐसा हुआ सिनेमे में मूवी देखने के लिए टिकट खरीदी, जेब में डाली, घर आ गए, मूवी नहीं देखी? कभी जिंदगी में किया हो? एवरी डेवो की टिकट खरीदी हजार रुपए की, जेब में डाल के घर आ गए, डेवो पे नहीं बैठे, जरूरत ही नहीं थी।
मेट्रो के टोकन करते थे।
मेट्रो के टोकन खरीद के वापस आ गए थे, नहीं बैठे थे।
मेरे पास कार्ड
कार्ड है,
टोकन साथ।
कार्ड के साथ।
सही है, कब रेयर होता है ना ऐसे तो। कभी ज़िंदगी में आपने आज तक वो कोई काम नहीं, कभी किसी रेस्टोरेंट में गए हो, उसे कोई यार खाना ला दें, ये ले पैसे यार। यार दिल नहीं कर रहा खाने को, मैं घर जा रहा हूँ।
नहीं सर जेब में पैसे ना वापसी आ
नहीं, जेब में ना हो तो वापस ही आएँगे ना यार। पैसे भी हैं, आपने पैसे निकाल के भी दे दिए खाने के, खाना नहीं खाया। नहीं यार, दिल नहीं कर रहा, कभी हुआ है? नहीं हुआ। क्योंकि आप डिसीज़न तब करते हो जब आपके अंदर नीड इन्वेंट होती है। जब तक नीड रिकॉग्नाइज नहीं होगी by the consumer you won't go any restaurant and order to food clear हुई मेरी बात?
ये सब।
ये बात को याद रखिएगा keep such things in your mind आपकी जो अर्ज है, अर्ज हमेशा कब ट्रिगर होगी? कब बैली में आग लगेगी? जब ज़रूरत हो। जब ज़रूरत नहीं है तो you don't bother ऐसा होगा या नहीं होगा? तो ज़रूरत किसकी माँ है? कारोबार की माँ है। वो कहते हैं ना ज़रूरत एजाज की माँ है। एजाज की माँ है। कोई एजाज बैठा हो सकता है, ऐसे नहीं कहते यार, बुरी बात होती है। कोई ऑनलाइन का स्टूडेंट सुन सकता है। तो ज़रूरत एजाद की माँ है, ये साथ साथ बिज़नेस की भी माँ हुई। क्लियर हुई मेरी बात? That would be known as the purpose of business ऊँची आवाज़ में पढ़। हाँ।
Purpose of a business. The primary goal of all business is to earn profit. Business have the right to keep and use their profits as as they choose within legal limits.
तो मतलब क्या हुआ भाई, जो कारोबारी इंसान होता है, वो कारोबार करता है, कारोबार करके पैसे कमाता है। पैसे कमाने के बाद वो लगाएगा कहाँ पे? उस जगह पे लगाएगा जो उस कंट्री का लीगल कानून उसको इजाज़त दे रहा हो। तुम लोग प्रॉफिट कमाओ और जाके शराबे पीना शुरू कर दो। पाकिस्तान में इजाज़त है? पुलिस कहेगी सानू भी पिया। पकड़ लेगी बाद में कहेगी सानू भी पिया। ऐसा ही है ना? आप में से कितने लोग हो जो आज तक वार्डन्स को या किसी को रिश्वत दे के छूटे हो बाइक के ऊपर? सच्चा आदमी है यार। मैं नहीं, मैंने आज तक कभी नहीं ऐसे किया, मैंने तरले किए हैं।
पैसे भाग जाते हैं।
तरले करके बचत हो जाती।
पैसे भाग जाते हैं चक्कर
तो
हमारे लाके
है।
किसी दिन पीछे आके मारेगा तुझे, ना कर, भागा नहीं करते।
पैदल होता है ना वो पैदल।
पैदल होते हैं हाँ फिर भाग जाना चाहिए। वायरलेस कर देगा, फिर तू पकड़ा जाएगा।
मतलब ड्यूटी लगी हुई है।
नहीं, मैं नहीं तरले करता, अगर हो जाए मैं फ़ौरन कहता हूँ, लाओ चलान काटो। गलती है तो बट ठीक है ना। फिर पढ़े लिखे होने का फ़ायदा है कि अगर आपने बच्चों वाली हरकतें करनी है तो कोशिश करें, ना करें आप भी। सही है?
सारा सब वो जानने वाला था इसलिए
इसलिए दिए थे पैसे तो लेने चाहिए थे उल्टा यार। चल, कोई कहानी होगी।
कराची में चलता ही ऐसा।
ठीक हो गया। अब लीगल लिमिट्स का मतलब ये है कि आप उस प्रॉफिट को खर्च कर सकते हो उन्हीं बाउंड्रीज में रह के, अदरवाइज़ नहीं। अदरवाइज़ क्या हो जाएगा? नुकसानात। आगे चलें जी।
Gross profit is the reward for the risk business take in providing products, uh, goods and services. Earning profit contribute to society by providing employment, which in Provide money that is in reinvested in the economy. In addition, profit must be earned in an ethical and socially responsible manner.
चलें जी, बस इतना ही याद रखना है इसको, घर जाके बस एक दफ़ा वर्ड टू वर्ड पढ़ लीजिएगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं, याद रटा नहीं लगाना है इसको। अब जो काम ये नोट कर लिया हुआ है ना सबने, बस ठीक है भाई।
Yes, sir.
चैप्टर नंबर वन का सबसे इंपॉर्टेंट एरिया आ गया। कल हमारा चैप्टर नंबर वन खत्म हो जाएगा,
इंशाअल्लाह।
प्लस इसकी तकरीबन 130 एमसीक्यूज या पता नहीं जितने भी हैं वो कर लेंगे साथ। एक सौ तेरह, एक सौ तेरह एमसीक्यूज भी कर लेंगे, एमसीक्यूज ट्रू फॉल्स। लो जी, हम कारोबार शुरू करने जा रहे हैं, ठीक है। कारोबार किस चीज़ का शुरू करें, कोई बताओ ना यार। इंस्टीट्यूट का, फूड पांडा वाला शुरू करें?
फूड पैंडा वाली बात।
नहीं, वो पुरानी हो गई भाई।
बर्फ
अगर मैं हर लेक्चर में एक एग्जांपल दूंगा तो फिर मेरे टीचर होने का क्या फ़ायदा, फिर मैं छोड़ देना चाहिए।
कपड़े का
जी सर बर्फ वाली बात।
बर्फ़ वाली वो भी छोड़ दो, वो पुरानी हो गई।
कपड़े का करते हैं।
कपड़े का करें। आप लोग उठे अपने गांव में या जिस भी सोसाइटी में, आप लोग सुबह उठते हो, ठीक है, आप लोग वॉशरूम गए, अब आपको महसूस क्या हो रहा है वहां पे? लाइट नहीं है, वॉशरूम में लाइट नहीं है आज, लोड शेडिंग। सोलर प्लेट का कर लें कारोबार शुरू, ठीक है, करते हैं। कपड़े का करें, ठीक है,
नेसेसिटीज ऑफ लाइफ है इसलिए।
तो सोलर भी तो अपनी नेसेसिटी ऑफ लाइफ बन गया। चलो मेरे दिमाग में भी सोलर की वारिद आमद हुई है, सोलर करते हैं। ले जी, मैं वॉशरूम गया, लाइट नहीं है वहां पे, मैं मायूस हो गया। मैंने कॉलेज आना था, कपड़े इस्त्री नहीं है मेरे पास, नहाने का सिस्टम नहीं हो सका, मैं निकला, बड़ा मुझे बुरा महसूस हुआ। अब मैंने देखा यार ये तो खाली मेरी प्रॉब्लम नहीं है, ये जो भी बंदा हॉस्टल में रह रहा है या जो भी ऐसी जगहों पे रह रहा है जहाँ पे लोड शेडिंग का बड़ा इशू है, ये तो सबके साथ प्रॉब्लम है। तो मैंने क्या सोचा, मैंने सोचा यार कारोबार शुरू करना है। आप जैसे दोस्त पढ़े लिखे मेरे दोस्त थे, मैं आपके पास आया मशवरा लेने के लिए। मैं कहा यार कोई कारोबार दस। आप में से एक बोला जनरेटर शुरू करते हैं। मैंने कहा जनरेटर से क्या होगा? कहते यार बड़ा सा जनरेटर लगाते हैं, ठीक है, तो उसके बाद हम लोगों घरों में बिजली देंगे। मैंने कहा यार जनरेटर का बड़ा कॉम्प्लेक्स काम नहीं है, तारों गवर्नमेंट तो हमें मारना पकड़ के, हम तो साथ वालों को बिजली बेच भी नहीं सकते, गवर्नमेंट आ जाएगी। हाँ घर के लिए लगा सकते हैं जनरेटर, लेकिन फिर वही पेट्रोल लेके आओ, जनरेटर महंगा पड़ जाएगा। आप में से एक बोला यार सोलर का करें। मैंने कहा यार सोलर क्या करता है? आप कहते हो भाई साहब सोलर में क्या होता है, प्लेटें आती हैं, बैटरियाँ लगाते हैं, घरों में इंस्टॉल कर देंगे तो आपको ज़रूरत ही नहीं है लाइट आए ना आए, सूरज की रोशनी से वो चार्ज हो जाएंगी, आप आराम से अपना काम करते रहें। मैंने कहा यार बात तो तेरी ठीक है। तो मैंने कहा सोलर की प्लेटें मिलती कहाँ से? आपने कहा भाई चाइना से मिलती हैं। मैंने कहा चाइना जाएं? नहीं यार अली बाबा है तो सही, अली बाबा के ऊपर लॉगिन करते हैं, वहाँ पे चाइना के बेतहाशा वहाँ पे बैठे हुए हैं इम्पोर्टर, हम उनसे बात कर ले, एक्सपोर्टर बैठे हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं। लो जी, हमने वर्किंग करना स्टार्ट कर दी। हमने लॉग इन किया अली बाबा के ऊपर। अली बाबा एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, जैसे दराज नहीं है वैसे चाइना का है।
Yes, sir.
उसके ऊपर गए, हमने देखा भाई सोलर प्लेट बारह कितने की पड़ रही है। हमें एक सोलर प्लेट मिली पंद्रह हज़ार की। शुरू शुरू में कोई दस पंद्रह सोलर प्लेटें मंगवाई, बैटरियाँ शैटरियाँ मंगवाई, सिस्टम इंस्टॉल किया, तो हमारा इस पर पाँच लाख रुपए का खर्चा आ गया। कितना खर्चा आ गया? अच्छा जी, अब मैंने ये सोचा यार ये पाँच लाख रुपए मैंने तो लगा लिए है, क्या मेरा हमसाया भी इतने लगा सकता है? मैंने अपने हमसाये के पास गया, क्योंकि सबको ज़रूरत है कि नहीं है, बिजली मैसिव लोड शेडिंग है, क्या ज़रूरत है या नहीं है? मैंने लोगों की नीड को आइडेंटिफाई कर लिया। नींद आ रही है तुझे, तबीयत ठीक नहीं है। मैंने लोगों की नीड को आइडेंटिफाई कर लिया, क्या नीड है? बिजली, इलेक्ट्रिसिटी नीड है। ये मैंने लिख लिया, नीड इलेक्ट्रिसिटी है, मैंने लिख लिया। अब मैंने अपने हमसाये से पूछा, उसके साथ वाले से पूछा, अपने पूरे इर्द गिर्द के इलाके से पूछा, यार पाँच लाख का कहते हो? नहीं यार पाँच लाख बहुत ज़्यादा है। कोई कहता है यार मैं दो लाख का लगवाने को तैयार हूँ, कोई तीन लाख का कहता है, कोई चार लाख का कहता है। अब आप जैसे बच्चों ने ca पढ़ा हुआ है, तो आप लोगों ने क्या करना शुरू किया? आप लोगों ने बाइफर्केशन करना शुरू कर दी कि भाई अगर दो लाख का हम सोलर लगाएंगे तो कितनी प्लेट्स देंगे, दो लाख का सिस्टम कितने का होगा, कितनी प्लेट्स आएंगी, कितनी बैटरीज आएंगी, कितने केवी जनरेट करेगा, तीन लाख का होगा तो कितना करेगा, चार लाख का होगा तो कितना करेगा, और अगर किसी की नीड ज्यादा है, वो दस लाख का लगवाना चाहता है तो वो कितने केवी प्रोड्यूस करेगा। ये सारी बातें हो गई कि नहीं? अब लोग आपको क्या शो कर रहे हैं? कॉन्फिडेंस शो कर रहे हैं कि हम खरीदेंगे खरीदेंगे खरीदेंगे। लो ही कारोबार बन गया, आपने कंपनी बना ली, चाइना से सोलर प्लेट मंगवाई, बैटरीज मंगवाई, बंदे हायर किए, लेबर हायर की, लोगों के उधर गए, घरों में गए, जो जो आपको ऑर्डर दे रहा है वहां पे जाके इंस्टॉल करना शुरू हो गए। हो गए या नहीं हुए? ले जी हमारा कारोबार चल पड़ा। इसके पीछे दिमाग क्या था कि एक जरूरत है, कहां गई जरूरत? ये एक जरूरत है, उस जरूरत को हमने पूरा करना है, हर हाल में उस जरूरत को हमने पूरा करना है। कैसे पूरा करना है? या जनरेटर लगा के या solar से।
Solar
तो हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन क्या निकली?
solar plate.
Solar. फिर हम सोचते हैं यार ये कंपनी तो बना ली है, कारोबार करना शुरू कर दिया, अब करें क्या? मेरा प्लान होता है कि मैं पूरे जो मेरा एरिया है, जो मेरा विलेज है या जो मेरा सिटी है, मैं उसमें से लोड शेडिंग को खत्म करूंगा।
मैं उसमें से लोड शेडिंग को खत्म करूंगा। मैं अपनी प्रोडक्ट या अपनी सर्विस, अपनी सर्विस को मैं डोर स्टेप पे पहुंचा दूंगा। डोर स्टेप का मतलब लोगों के घरों में। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने अगर सोलर लगवाना है तो आप क्या करें, मेरी ऐप डाउनलोड करें, लॉग इन करें, मुझे बताएं, अपने घर की तस्वीरें भेज दें। मेरी ऐप का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम खुद ब खुद मुझे बताएगा इसको कितने केवी की जरूरत है, इसको दो लाख रुपए की जरूरत है, तीन, चार या पांच या दस। वो वहीं पे कोटेशन दे देगा आपको। अगली ऑप्शन क्या आ गई, सर्विस की या सर्वे की, लोकल सर्वे की। बंदा आएगा आपके घर का विजिट करके आपको वहीं पे बैठ के कोटेशन बना के दे के चला जाएगा। अब सही एक्टिव होके बैठ, टेक छोड़ दे, ठीक है। क्या ये डोर स्टेप हुआ? अभी तक कोई सर्विस कर रहा है ऐसी? अभी तक ऐसी कोई सर्विस नहीं है भाई, तस्वीरें खींच के भेजो वो खुद बता दें नहीं है सर्विस, रियल में सर्विस नहीं है अभी तक, ठीक है। तो आपने ये सोचा कि हम ऐसा करेंगे, अपनी सिटी को, पूरे सिटी को लोड शेडिंग से पाक। ये क्या कहलाएगा? विजन। ये क्या कहलाएगा? विजन। ये क्या कहलाएगा? विजन। अभी पढ़ाता हूं सारा, ये जो मैंने इतनी कहानी सुनाई है ना आपको, अभी फजूल में नहीं सुनाई, ये चीज को आपके दिमाग में बिठाने के लिए समझाई है, क्योंकि ये बहुत कॉम्प्लेक्स है, समझ नहीं आता। ये ये क्या कहलाएगा? विजन। इसको पूरा कैसे करना है? मैंने हर घर जाना है, every door step, every door step. फिर एलिमिनेशन, एलिमिनेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, फिर बेस्ट वैल्यू इन प्रोडक्ट। मैंने विजन क्या बनाया कि भाई साहब बिजली को खत्म, खलास, बेहतरीन कंपनी बनानी है, ऐप बनानी है, अंदर चीजें डालनी है, कोई भी बंदा या बंदी घर में बैठे फौरन चीज को आइडेंटिफाई कर ले। ये मेरा क्या बन गया? अब इसको पूरा कैसे करना है? मुझे हर घर घर पहुंचना पड़ेगा, क्योंकि कई लोग अमीर होते हैं, कई लोग गरीब होते हैं। कई लोग कहेंगे हमें दस हजार में सोलर दे दो, तो मैं तो नहीं दे पा रहा, नहीं ना दे पाऊंगा, दस हजार में कोई सोलर नहीं आता, ठीक है। मैंने अपना टारगेट कस्टमर ढूंढना है। क्या ढूंढना है?
टारगेट
टारगेट कस्टमर। अगर आप में से कोई बच्चा कहे कि सर मेरे पैसे वापस कर दें, मुझे घर में प्रॉब्लम आ गई है, तो मुझे करने चाहिए वापस या नहीं? आपके अंदर इंसानियत कहती है कर देने चाहिए। मेरे अंदर बिजनेसमैन कहता है, यार तेन एसी च के रखे नहीं देर, ऐसा बिल आएगा, बिल्डिंग का रेंट है यार मैं खुद गला फाड़ फाड़ के बोलता रहा हूँ, यार वो पीछे कैमरा लगा हुआ है, वो भाई साहब बैठे हुए हैं, उनके पैसे हैं, ऑनलाइन पोर्टल के पैसे हैं, यार कैसे वापस कर दूँ? है कि नहीं? है कि नहीं? तो भाई बीइंग एन एंटरप्रेन्योर आपको सख्त फैसले लेने पड़ते हैं। समझ आई बात की? लेकिन टेंशन हुई ना तो नीचे से ले लेना, पैसे मिल जाएंगे, फिक्र ना करना। <laughs> सही कह रहा हूँ, अल्लाह ना करे ऐसी कोई प्रॉब्लम आए। तो मेरा टारगेट कस्टमर कौन हुआ? वो बंदा जो एक लाख रुपए का सोलर अफोर्ड कर सकता है, और जो इससे नीचे है उसको टारगेट करना मेरा काम है नहीं।
No sir.
तो मेरा मिशन क्या हो गया? मेरा मिशन क्या? मिशन, मिशन, मिशन क्या? मिशन। मेरा मिशन क्या हो गया? इस विजन को पूरा करने के लिए, इस विजन को पूरा करने के लिए मैं क्या क्या करूंगा, मैं क्या क्या करूंगा। दोबारा सुनो, मेरा विजन क्या है? ये विजन है। मेरा विजन क्या है कि भाई साहब किसी के घर में इलेक्ट्रिसिटी जाए ही ना, अगर जाए तो भाई उनको ऐप बना के दे रहा है, बेस्ट प्रोडक्ट दे रहा है, फ्यूचर में उनको कोई मसला नहीं आएगा। ऐसा ही है, फ्यूचर में लोड शेडिंग से पाक पाकिस्तान, ये मेरा विजन है। मेरा मिशन क्या हुआ इसको पूरा करने के लिए कि भाई साहब हर घर पहुंचो, हर घर पहुंचना है हमने, सही है। फिर उसके बाद हमने बेस्ट वैल्यू इन प्रोडक्ट बनानी है कि जल्दी खराब ना हो, जो हमें पैसे दे वो जल्दी खराब ना हो, ये मेरा मिशन है। फिर उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी को खत्म करना है, उसके लिए सोलर आएगा, ये मैं भूल गया था लिखना। फिर उसके बाद मेरा टारगेट कस्टमर कौन है जिसको जाके मैं सर मारूंगा कि यार ले ले साढ़े को सोलर। ये क्या हो रहा है मेरा मिशन। यहां तक कोई एतराज? पक्की बात है। अब उसके बाद हमारे सामने आता है जनरल ओवरऑल एम, जिसको गोल कहते हैं। तो गोल क्या है हमारा? प्रॉफिट मेकिंग। इस कारोबार को करने का क्या मकसद है भाई? गोल क्या है मेरा इस कारोबार को करने का? सिंपल, प्रॉफिट मेकिंग। कुछ और तो नहीं है ना मकसद? मैं कोई अच्छा इंसान तो नहीं हूं ना कि सोलर फ्री में बांटूंगा। अगर फ्री में बांटूंगा तो मैं क्या करूंगा जिंदगी भर? कुछ नहीं ना कर सकता। फिर उसके बाद क्या है? Specific overall aim. Specific overall aim का मतलब क्या होता है? ऑब्जेक्टिव। ठहर जाओ जरा, रुको। प्रॉफिट कमाना कैसे है? गोल हो गया ना तेरा कि तू प्रॉफिट कमाना है। प्रॉफिट कमाना कैसे है भाई साहब? अगर मैं पांच हजार बंदे को, फाइव थाउजेंड हाउस होल्ड्स को मैं सोलर बेचूंगा, मैं सोलर बेचूंगा, ठीक है, तो मुझे क्या मिलेगा? प्रॉफिट। तो मुझे प्रॉफिट मिलेगा, उससे नीचे प्रॉफिट नहीं मिलने वाला, उससे नीचे नुकसान हो सकता है क्योंकि मेरी फिक्स कॉस्ट है, ठीक है।
जी सर।
तो मैंने पांच हजार बंदों को बेचना है। अच्छा चलो ये मेरा ऑब्जेक्टिव हो गया। यार पांच हजार बंदा रहता कहां पे है? यार देखो हम क्या करेंगे, मई के महीने में, बात को गौर से सुनते जाइएगा, हम मई के महीने में ना ए गांव में चलेंगे। यार मैंने पता किया है, मैंने सर्वे किया है, यहाँ पे तीन हजार कस्टमर पक्का है हमारा। मैंने कहा कैसे? यार डेढ़ लाख कस्टमर है, डेढ़ लाख हाउस होल्ड है यहाँ पे। कितना हाउस होल्ड है? डेढ़ लाख घर है यहाँ पे। डेढ़ लाख में से कई ऐसे बंदे हैं जिनके पास मैंने गाड़ियां देखी हैं। यार कौन सी गाड़ियां देखी हैं? यार किसी के पास जी एल आई थी, किसी के पास एक्स एल आई थी, किसी के पास सिविक थी। यार उनके बच्चे सिटी स्कूल में पढ़ते हैं, बीकन हाउस में पढ़ते हैं। अब मैं क्या लगा रहा हूं, मैं अंदाजे लगा रहा हूं। जाहिर सी बात है भाई, जिसके पास जी एल आई होगी वो दो तीन लाख का अफोर्ड नहीं कर सकता क्या? कर सकता है ना। जिसका बच्चा बीकन हाउस में एल जी एस में पढ़ता है वो कर सकता है कि नहीं कर सकता? वो पचास हजार तो मंथली फीस है उनकी, सही है। तो दो लाख क्या चुभता है उसको, कोई प्रॉब्लम करता है? लो जी मैंने मोटा मोटा सर्वे किया, मैंने कह दिया भाई साहब दो हजार या तीन हजार कस्टमर पक्का यहाँ पे, दो हजार कस्टमर पक्का। अब आप मुझे पू-, मैं, मैं आपको पूछता हूं यार इनको मार्केटिंग कैसे करेंगे? इसका मतलब मेरा पहला ऑब्जेक्टिव क्या बना, मई मंथ में हमने इनको दो हजार कस्टमर को अपना सोलर बेचना है। मई मंथ में पूरा एक महीना हमने इनके ऊपर लगा देना है। यार करें कैसे? यार एक काम करते हैं, एसएमएस सर्विस चलाते हैं। एसएमएस आता है ना आपको? एसएमएस नहीं आता? कभी किसी स्कूल का आ गया, कभी किसी दुकान का आ गया, जी तो पाकिस्तान का आ गया, बेनजीर इनकम का आ गया।
जी तो पाकिस्तान का
किसी दिन खुद बेनजीर ही आ जानी है मोबाइल में आपके, उठा के ले जाएगी आप लोगों को। ऐसा ही है ना। अब हुआ क्या कि भाई आपने एसएमएस सर्विस चलाई, मजा नहीं आया यार। Social media marketing, Facebook marketing start कर दी, पैम्फलेट बांटे बांटे,
मोहल्ले की मस्जिद में जुम्मे वाले
फ्लायर्स, हाँ
सारा मस्जिद में ऐलान कर दिया।
जुम्मे वाले दिन जब नमाज नमाज
पुत्तर चपेड़ा बजन गई साढ़े को सोलर लो, फ्लायर्स बांटे, होर्डिंग्स लगवा दी बड़ी बड़ी होर्डिंग्स, ये बिलबोर्ड नहीं होते बड़े से, होर्डिंग्स लगवा दी। फिर जिनके ऊपर आपको प्रॉपर यकीन है कि ये बंदा सोलर लगवाएगा, उसके साथ पर्सनल मीटिंग की, उसके ऑफिस में जाके, उसके ऑफिस में जाके पर्सनल मीटिंग की।
ये है ऑब्जेक्टिव। ये क्या है? मैंने ऑब्जेक्टिव डिजाइन किया कि प्रॉफिट को बनाने के लिए मैं मई मंथ में एक विलेज में जाऊंगा, उसमें जाके 2000 कम से कम कस्टमर से मैंने मिलना ही मिलना है। 10,000 कस्टमर को मिलूंगा, उनमें से 2,000 मुझे ऑर्डर देंगे क्योंकि मैंने सर्वे किया हुआ था। और फिर उसके बाद मैंने ये स्टेप्स लेना शुरू कर दिया अपना माल बेचने के लिए। ये मेरे डे टू डे, ये मंथली ऑब्जेक्टिव है। ये कौन सा ऑब्जेक्टिव है? मंथली। और ये कौन सा भाई साहब? डेली। और फिर एक वीक के बाद मैं अपने बॉस को रिपोर्ट रिप्रेजेंट करूंगा कि कितने माल मैंने बेचा। वो ऑब्जेक्टिव क्या कहलाएगा? वीकली। समझ आई बात की? अल्टीमेटली ये जितने भी हम स्टेप ले रहे हैं, क्यों ले रहे हैं?
प्रॉफिट
विजन पूरा करने के लिए।
विजन पूरा करने के लिए।
मिशन एक ही चीज़ मिशन
ऑब्जेक्टिव और मिशन। मिशन को छोटे स्टेप में तोड़ दो, ऑब्जेक्टिव बन जाता है।
ऑब्जेक्टिव।
हाँ, मिशन बाप है उनका, वो बच्चे हैं उसके। क्लियर हुई मेरी बात? कोई एतराज? अब हम बुक से पढ़ेंगे तो समझ आएगा आपको। नीचे वाले तीन नहीं करने, ये detail longer implemented implementation target और ये एक्शन प्लान, ये नहीं करना अभी, कल अभी नहीं करना। हाँ वैसे तो करना, छोड़ना कुछ नहीं है हमने। ले जी भाई साहब, मिशन एंड विजन स्टेटमेंट। यार आप पढ़ो ऊंची आवाज में फखर।
A vision statement has more to do with the future and really describes what an organization.
जो मिशन स्टेटमेंट होती है वो हमेशा फ्यूचरिस्टिक होती है, हम आज की प्लानिंग नहीं करते उसमें। विजन हमेशा ब्रॉडर होगा, पहुंचना कहां पे है, चले कहां पे थे, कहां से थे और जाना कहां पे है। वो जो जाना है ना वहां पे, वो विजन है मेरा। जाना क्यों है, वो मेरा मिशन है। दोबारा सुन लो, कराची जाना है, ये मेरा विजन है। जाना क्यों है, मेरा मिशन है। कैसे जाना है, पहले यहां से मैं इस्लामाबाद जाऊंगा, इस्लामाबाद से मरी जाऊंगा, मरी से बालाकोट जाऊंगा, पता नहीं कहां का, ये ऑब्जेक्टिव है। ठीक है, समझ आ गई बात की?
सर जाना क्यों है ये विजन
आप गोल कह सकते हो इसको, यही है ना। गोल मिशन से ही निकलते हैं। विजन और मिशन दो ऐसी चीजें जिन्होंने आगे से बच्चों को प्रोड्यूस करना है। वो बच्चे क्या हैं? गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स। क्लियर हुई मेरी बात?
सर जाना क्यों है ये विजन नहीं होगा।
जाना क्यों है ये विजन नहीं होगा, नहीं ये मिशन होगा। जंग जीतनी है, आप जंग लड़ना मिशन है ना, क्यों जीतनी है, ये विजन है। आजादी के लिए, आजादी विजन है। आजाद रहना क्या है? विजन, विजन, विजन।
आजाद रहना
आजाद रहना विजन है। लड़ते रहना, जिहाद करते रहना मिशन है। ऑब्जेक्टिव क्या है? ਅੱਗੋਂ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਲੱਤਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਨੱਸਣੇ ਆ, ਓਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਇੱਟਾਂ ਮਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, सही है, गाठी पा दी मोटरसाइकिल च, टायर च। कभी किए कभी ऐसे करते हुए? मैंने किया हुआ एक दफा। हाँ जी बताइए।
गोल ये होगा ना भाई।
जंग जीतेंगे कैसे?
ज, जंग जीतेंगे कैसे? नहीं तो ये मिशन ही है, जंग जीतने को ही गोल कहेंगे। फिलहाल जो डेली गोल होंगे ना, हाँ गोल और विजन एक ही बना सकते हो आप। जो गोल होता है और विजन ये एक बना सकते हो आप। क्लियर हुई मेरी बात? अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, हो जाएगी क्लियर। दोबारा सुनो, आसान अल्फाज में विजन को देखो। आजाद रहना आपका विजन है, आप हमेशा आजाद रहना चाहते हो, ठीक है। आजाद क्यों रहना चाहते हो, ये गोल बना लो अपना। आजाद क्यों रहना है, ये आपका गोल हो गया। आजाद रहना कैसे है, ये आपका मिशन हो गया, ठीक है। और आजादी के दरमियान जो रुकावटें आ रही हैं वो आपके ऑब्जेक्टिव्स हो गए। नहीं भी समझ आ रही छोड़ दो, अभी बड़ा कुछ करवाऊंगा, आ जाएगी समझ आहिस्ते आहिस्ते।
इसको सी से रिलेट कर दो, सी करना विजन है।
ca करना विजन है
ca करके पैसे कमाना भी
पुत्र, वो जेड़े पैसे ना डेढ़ दो दस लाख रुपए सैलरी, वो ਤੁਹਾਡਾ विजन है, बल्कि वो भी विजन नहीं है।
यस।
विजन आपका कुछ और है, गाड़ी, शादी, फुफो नहीं मानेगी, खाला नहीं माने, बेसिकली खाला नहीं या फुफो नहीं मान रही, वो विजन है आपका बस।
उनको मनाना भी है, उनको मनाना भी है।
हाँ, उनको मनाना आपका बेसिक विजन है।
इज्जत
कितने लोगों के साथ ये मसला है? शरीफ लोग हो यार, किसी के साथ मसला नहीं है।
रिस्पेक्ट का मसला
रिस्पेक्ट का मसला है? नहीं, मैं कुछ और बात कर रहा था। आ, इसका मसला है, इस वजह से बोल रहे। वापस आ जाएं, ठीक है, आप उस पर फोकस करें, वो जो सोलर वाली मैंने एग्जांपल दी है।
Yes.
आगे चलते हैं जी।
What an organization plans or hopes to be in the future. This is more of an inspi- inspirational or motivational statement that is meant to drive employees and not
जब भी कोई कारोबार, कोई कंपनी मिशन स्टेटमेंट लिखेगी, एक बात याद रखिएगा, जब भी आप किसी बैंक का प्रॉस्पेक्टस खोलते हो ना, जब भी पब्लिक लिमिटेड कंपनी की ऑडिटेड रिपोर्ट शाया होती है, जब भी किसी पब्लिक या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के बुक्स ऑफ अकाउंट्स देखोगे, उसके ऊपर उसका मिशन और विजन स्टेटमेंट लिखा होगा। हमेशा ये बात याद रखिएगा। मैं जल्दी से आपको ना एक मिशन विजन स्टेटमेंट पढ़ाता हूं। हबीब बैंक की विजन स्टेटमेंट है, ये देखिएगा, मैं इसको जूम कर रहा हूं। हबीब बैंक की ये विजन स्टेटमेंट है कि हबीब बैंक अपने आप को देखता कहां पे है फ्यूचर में। Enabling people to advance with confidence and success. Enabling का मतलब क्या हुआ? मैं लोगों को एनेबल करता रहूंगा उनकी जिंदगी में कि वो क्या करें, people to advance with confidence, कि वो आगे बढ़ते रहें कॉन्फिडेंस के साथ और कामयाबी के साथ। अच्छा जी, करना कैसे है? यार मैं चाहता हूं कि भाई अंधेरा खत्म हो जाए, यही विजन है ना वो साडे वो सोलर दा, अंधेरा ही खत्म करना है ना, Load shedding खत्म, अंधेरा है ना, लोड शेडिंग को अंधेरे का नाम दे दो ना।
load shedding.
जब विजन स्टेटमेंट लिखनी है तो उसमें अंधेरे का वर्ड लिखेंगे। दोबारा सुन लो, ऐसा कर लो, गर्मी खत्म करनी है, आग खत्म करनी है, आग बुझानी है, फायर ब्रिगेड हूं मैं, सही है। दोबारा सुनो, फरमा लो ना तो कंफ्यूज हो रहा है ना, दोबारा सुन। हमारा विजन यहां पे सेट हुआ, ये क्या था विजन? कि हम चाहते हैं कि भाई किसी भी बंदे को वो प्रॉब्लम ना आए जो मुझे आई है। यार ये मेरा विजन बन गया, ठीक है। अब मैंने विजन स्टेटमेंट लिखनी है, लिखनी है, लिखनी है, क्योंकि हर पब्लिक लिमिटेड कंपनी लिखती है, हर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी लिखती है। तो उसमें मैं क्या कहूंगा, हम अंधेरों को खत्म करते रहेंगे जब तक आपकी चाहत है। आह, क्या लाइन बन गई, वाह जी वाह। चाहत का मतलब कस्टमर हमारे पास आएगा नीड लेके, हम उसकी नीड को पूरा करते रहेंगे। एचबीएल क्या कहता है? Enabling people to advance with confidence and success. हम तुम्हें इतना एम्पावर करेंगे, क्या करेंगे? एम्पावर करेंगे कि तुम आगे बढ़ते रहो और कामयाब होते रहो। कैसे करोगे एम्पावर? कैसे करोगे एम्पावर? भाई मैं हर जगह पे बैंक खोल दूंगा, तुम आराम से बैंक में जाओ, ऐसे जाके उन्हें कहोगे लोन दो, वो तुम्हें लोन दे देंगे लो इंटरेस्ट पे।
लो इंटरेस्ट
समझ आई?
Yes.
Clear हुई मेरी बात बेटे? कोई एतराज? पक्की बात है? पक्की बात है ना? विजन हमेशा फ्यूचर के ऊपर होगा, ये बात याद रखिएगा, मैंने पहुंचना कहां पे है। आगे जी, कोका कोला क्या कहता है देखना, सबसे बकवास है, इसका जहर लगता है मुझे ये। ये मैं लास्ट क्लास में ही पढ़ा रहा था और मैं सोच रहा था इन्होंने क्या बकवास मारी है। ये जरा देखिएगा। ओवर विजन, ठहर जोड़ के इसको ऊपर करते हैं, अपसेट है। ओवर विजन, हमारा विजन क्या है? Serves as a framework for our road map and guides every aspect of our business by describing what we need to accomplish in order to continue achieving sustainable quality growth. ये लिखता है भाई साहब, कोका कोला लिखता है, इतनी मोटी इंग्लिश को आसान बता रहा हूं, कि हम हद तक, आखिरी हद तक कोशिश करते रहेंगे कि जो हमारी कंपनी है ना कोका कोला, हम क्या बनाते हैं, हम ऐसी प्रोडक्ट बनाते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा शुगर होती है, आप लोग पियोगे एक साल के बाद आपको डायबिटीज हो जाएगी। सिंपल सी बात है, पाकिस्तान में डायबिटीज है ही इन दो तीन चीज़ों की वजह से है। पाकिस्तान में हर पैंतीस प्लस को डायबिटीज है, हर पैंतीस प्लस को डायबिटीज है, बहुत कम लोग बचे हुए हैं। तो कोका कोला देखो, अब वो मनहूसत क्या कर रहा है, वो कोक की बात ही नहीं कर रहा, वो शुगर की बात नहीं कर रहा, वो डायबिटीज की बात नहीं कर रहा, वो कहता है कि हम ऐसी प्रोडक्ट की कोशिश करते रहेंगे जिससे हमारी कंपनी को ग्रोथ मिले, और ऐसी ग्रोथ जो हमेशा सस्टेनेबल रहे। सस्टेनेबल मतलब ऐसे, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, हमेशा ऐसे, ऐसी ग्रोथ जो हमेशा बढ़ती रहे, बढ़ती रहे, बढ़ती रहे, कभी डिक्लाइन ना आए, हमेशा बढ़ती रहे। तो मैं हैरान हुआ था इसका विजन पढ़ के, मैं अल्लाह के बंदे तू कर क्या रहा है, तू तो सिर्फ अपनी जेब भरने की बात कर रहा है, तू अपने एम्प्लॉइज का फायदा करने की बात कर रहा है, क्योंकि कंपनी ग्रो करेगी, एम्प्लॉय भी ग्रो करेंगे, Product अच्छी होगी, कस्टमर ज्यादा जाएगा, इसके शेयर होल्डर को ज्यादा पैसा मिलेगा, ऐसा ही है ना, मालकान को ज्यादा पैसा मिलेगा।
Yes sir.
इसका मतलब इसका कस्टमर खुश, क्योंकि दो नंबर चीज खा रहा है, दो नंबर चीज में वैसे ही बड़ा मजा आता है। इसका एम्प्लॉय भी खुश, क्योंकि सैलरियां बढ़ रही हैं हर साल। इसका शेयर होल्डर भी खुश, गवर्नमेंट भी खुश, टैक्स ज्यादा पे कर रहा है, है कि नहीं, है कि नहीं? तो इसका मतलब क्या हुआ, ये सिर्फ अपने लोगों को खुश कर रहा है, ऐसी कोई बात नहीं कर रहा जिससे सोसाइटी का भला हो, ऐसी कोई बात नहीं कर रहा ये। जितनी भी फिजी ड्रिंक्स है ना, वो सब सोसाइटी को किल करने कर रही हैं, लेकिन उनके तुम विजन पढ़ के देखना जरा, वो ऐसी बकवास होंगे। ये नीचे पढ़ने की जरूरत नहीं है हमें। अब आते हैं मिशन के ऊपर। मिशन देखिएगा। A mission is a purpose of an organization and the reason of its existence. Many entities have a formal expression of their mission in a mission statement. तो जो मिशन स्टेटमेंट जब लिखी जाती है उसमें यह लिखा जाता है कि हम विजन को या इस कंपनी को क्यों बना रहे हैं। विजन हमारा क्या है? लोड शेडिंग खत्म करना। ये कंपनी क्यों बनाई भाई? सोलर लाएंगे, पाकिस्तान में इंपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट करके लोगों को बेचेंगे, ये मेरा मिशन बन गया। क्लियर हुई मेरी बात? मिशन क्या बताता है आपको, दोबारा सुन लो, इस लाइन को घर जाके जरूर पढ़ना है। Mission is a purpose of an organization, इसको जरूर अंडरलाइन कीजिएगा। Mission is the purpose of an organization and the reason of its existence. हमारी रीजन क्या है उधर? हमने सोलर बेचने हैं, सोलर बेचने की कंपनी बनाई है, Solar बेचने हैं, कहां से मंगवाने हैं?
Yes sir. China sir.
China से मंगवाने हैं, चाइना से पाकिस्तान में आएंगे, पाकिस्तान में आके तो हम उसको किसको बेचेंगे? पाकिस्तानी लोकल लोगों को। यही है हमारा मिशन, पक्की बात है, और हम उनसे प्रॉफिट कमाएंगे, पक्की बात है ना।
Yes sir.
कहानी खत्म हुई। यही हमारे मेन कारोबार का बिजनेस है, पर्पस है। मिशन पर्पस को बताएगा, विजन किसको बताएगा कि हम कर क्यों रहे हैं, फ्यूचर में लोगों का क्या होगा, हमारा क्या होगा फ्यूचर में, लोगों का भी और हमारा भी। सही है। आगे जी, आगे एक लाइन बड़ी अच्छी लिखी हुई है, मेनी एंटिटीज, बंद हो जाए यार, many entities give a formal expression to their mission in a mission statement. A mission statement defines what an organization is, why it exists and its reason for being. भाई इसको हाईलाइट करो, ये सबके फिंगर टिप पे होना चाहिए। एक ऑर्गेनाइजेशन क्यों बनाई गई, क्या करती है, सही है, और किसके लिए करती है, क्यों करती है, क्या करती है और किसके लिए करती है। ये कहां पे आएगा? मिशन में। ये कहां पे आएगा? मिशन में। तो इधर देखो, क्या मैंने यही नहीं लिखा किसके लिए करती है, क्या करती है, क्यों करती है, किसके लिए करती है, क्या करती है और क्यों करती है। कहानी खत्म। ये किसमें आएगा?
Mission
mission में आएगा। कोई एतराज यहां तक?
No sir.
पक्की बात है। चलो आज के लिए इतना काफी है, क्या याद करोगे, कल हमारा ये चैप्टर खत्म हो जाना। वैसे भी मैंने कम नहीं पढ़ाया आपको, ना ही आप पे रहम खाया मैंने। कल मैंने खत्म करना है, मेरे एजेंडा का हिस्सा है। कल हम ये सारा करेंगे और फिर कहानी खत्म। उफ, उफ, कल खत्म है, कुछ भी नहीं है ये। ये आपको जो लग रहा है ना दस बारह पेज है आगे, सिर्फ कल का लेक्चर लो, उसके बाद आप लोग खुद मुझे कहोगे सर सारा आता है। कल क्या है, ट्यूसडे है, वेनसडे वाले दिन अगर आप लोगों को सारा ना आता हुआ तो मुझे पकड़ लीजिएगा, मैं इसको दोबारा रिवाइज करवा दूंगा। मार्क my word, आपको कल ही आ जाएगा सारा। ठीक है, ऑनलाइन वाला अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं अगले लेक्चर में। कोई भी परेशानी हो तो व्हाट्सएप मेरा हाजिर है आप लोगों के लिए। अल्लाह हाफिज़।